दर्शकबिन राम राम नमस्कार। NTV kohalpur से प्रसारित कार्यक्रम AWADH AAWAJ में यहाँ स्वागत है। हम प्रीति पटेल। हमार कार्यक्रम हर मंगर के संझा के छः बजे प्रसारित होते। हमार कार्यक्रम में यहाँ अवध समाज के भाषा, रीति रिवाज, संस्कार, व्रत त्योहार पर आधारित कार्यक्रम हुए। आज हम छठ पूजा कैसे मनावा जात है, जेका कमर छठ कहत है, इमा का बनत है, एकर का महत्व है और इमा का खावा जात है, ये सब विषय वस्तु लेके हम प्रस्तुत भए हैं। हर छठ के पूजा हिंदू धर्म में यहाँ बहुत ज़्यादा महत्व है। हर छठ व्रत औरतें लोग अपन लड़का के लंबी उम्र के खातिर व्रत करत हैं। हर छठ के व्रत बहुत नियम के साथ कीन जात है। हर छठ व्रत के यहाँ हल छठ भी कहा जात है। हल छठ किसान लोगन के विशेष पर्व होए। हल छठ पर्व भगवान श्री कृष्ण के बड़का भैया बलराम जी के जन्म के उपलक्ष्य में यहाँ मनावा जात है। बलराम जी के शस्त्र हल रहा, जैसे श्री कृष्ण के हाथे में यह बंसी रहा, लोग उनका बंसीधारी मुरली वाले कहत रहे, वैसे बलराम जी के शस्त्र हल हुए। हल होए कारण से बलराम जी का हलधर भी कहा जाता है। यह खातिर हल छठ के यहाँ किसान के त्यौहार भी कहा जाता है। हर छठ के दिन हल के पूजा कीन जात है, संगेन बैल के भी पूजा करा जाता है। हर छठ के त्यौहार भादो महीना के कृष्ण पक्ष के षष्ठी के दिन मनावा जाता है। औरतें लोग अपन लड़का के रक्षा के खातिर हर छठ त्यौहार बहुत उत्साह के साथ पूरे विधि विधान के साथ करत ही। हर छठ व्रत के पालन करे वाली औरतें लोग हर छठ के दिन हल से जोता भवा चीज मतलब अनाज नाय खातीन। गाय के दूध, गाय के घी भी नाय खातीन। ई व्रत में यहाँ भैंस के दूध, भैंस के घी, भैंस के दही, गोबर, महुआ के पत्ता, महुआ के फल, कुश, चौरीठा, मट्टी के कुल्हड़ होए या अपने हाथ से बनावा भवा मट्टी के दिया, महुआ के पत्ता के दोना बनावत हैं। हर छठ व्रत में यहाँ औरतें लोग सकारे उठ के महुआ के दातुन से दांत साफ करत हैं। हर छठ के दिन हल से जोता कौनो भी चीज़ नहीं खावा जात है। ई दिन तिन्नी पसारी के चौर, इका पसई के चौर भी कहत हैं, भैंस के दूध, घी, दही खावा जात है। हर छठ के व्रत जौने औरतन के लड़का होते वही ई व्रत करत हैं। अवधी समाज में यहाँ लड़का के भय, बिहाय और मुंडन संस्कार में यहाँ कुरवारा भरे परंपरा है।
बिहाए भय और मुंडन मैया कुरवारा भरे के समय मैया चौरीठा के घोल हाथ के हथेली मैया लगाई के लड़का के पीठ मैया छह बार थापी लगावे के परंपरा है। कहूँ कहूँ कुछ लाख जगह मैया औरतें लोग हर छठ माता के पूजा मिलजुल के करत हैं। हर छठ व्रत के पूजा भैंस के गोबर से लीप के करत हैं। देवाल मैया हर छठ माता के चित्र बनावत हैं। पसई के चाउर का पीस के चौरीठा तैयार किन जात है। चौरीठा से हर छठ माता के श्रृंगार किन जात है। केहू केहू लोग चौरीठा मैया हाथ भिगोए के देवाल मैया छाप लगाई के वही पूजा करत हैं। तो केहू केहू लोग छठी माता के चित्र बनाए के पूजा करत हैं। कलश के ऊपर दिया रखा जात है, संगेन गौरी गणेश भी स्थापित किन जात है। यह त्योहार में यहाँ मिट्टी के कुल्हड़ में यहाँ भिगोवा चना महुआ के फल रखा जात है। महुआ के पत्ता के दोनकी में यहाँ दही और तिन्नी पसई के चाउर भरा जात है। सबसे पहले कलश के दिया जलावा जात है, गौरी गणेश के पूजा कीन जात है। ओके बाद कुल्हड़ पूड़ी दोनकी के पूजा करा जात है। पूजा के बाद हर छठ माता के कथा सुनावा जात है, आरती कीन जात है। आरती के बाद उहें बैठ के महुआ के पत्ता पर महुआ के फल दही रख के साथेन खावा जात है। पूजा के बाद व्रत पूरा करे खातिर भोजन में यहाँ तिन्नी पसाई के चाउर और दही खावा जात है। कहा जात है कि जब बच्चा जन्म लेत है तब से लेके छः महीना तक छठी माता बच्चा के देखभाल करत हैं, बच्चा के हंसावत है, रोवावत है, उकर पूरा ध्यान रखत है। इहे खातिर बच्चा के जन्म के छः दिन में यहाँ छठी भी कीन जात है। हर छठ माता का बच्चा के रक्षा करे वाला माता भी कहा जात है। दर्शक बिन आज के छठी बरते में यहाँ हम श्री बालकानंद जी महाराज के यहाँ बुलाए हैं, आवा जाए उनसे बातचीत की जाए। महाराज आजकल का किन जाता है?
श्रीमद् भागवत कथा का प्रवचन और प्रवक्ता जो है कथा सुनावा जाता है। ई देश से लेके अन्य देश तक भी जावा जाता है। नहीं, इसके अलावा और कोई प्रोग्राम नहीं, जैसे भजन कीर्तन, सुंदरकांड, अन्य धार्मिक सत्य सनातन जो धार्मिक लाइन है उमा के हर पूजा भी करावा जाता है।
छठी माता के व्रत काहे किन जात है?
ये हर छठ माता के व्रत ई मारे करा जाता है, जो जो है बाल बच्चे वाली औरत लोग होते हैं वो अपने बच्चन के खातिर भगवान के लिए भगवान के जो है व्रत रहत हैं। और ये व्रत में जो है अपने बच्चन का कोई दुख ना होए, उनका कोई जो है नुकसानी ना होए, और जो है वो जो बहुत लोगन के बच्चे होते हैं समय में एक्सीडेंट हो जाते जो है और कहूँ का हो जाता है रास्ता में जा जात बीमारी से दुख से जो है बच्चे लोगन के स्वर्गवास हो जाता है। वो कारण से इमा जो है ये व्रत रहा था भगवान जो है छठी माता के और बलराम देवता का भी इमा पूजा था। इके कारण से ये भगवान से वंदना करते हैं हमरे जो है बच्चन का जो है असमय में इनके मृत्यु ना होए और जो है ये हष्ट पुष्ट रहें, बलवान रहें, बलराम भगवान के तरीके से कोई दिक्कत ना हो इनका, ई मारे से व्रत जो है रहा था। ये हर छठ पूजा जो है भादो महीना के कृष्ण पक्ष में जो है षष्ठी तिथि जब पड़त है तो ये व्रत का रहा जाता है लोग।
अवधी भाषा में यह कमर छठ के यहाँ कौन कौन नाम से जाना जाता है?
अवधी भाषा में कम एक तो कमर छठे हो गवा, दूसर ललही छठ कहा हैं और तीसर षष्ठी छठ और छठी छठी पूजा भी बहुत लोग कहते हैं इका।
महाराज ये हर छठ पूजा जो आप कमर छठ कहे हो इसके का नियम है?
इका जो है व्रत रहा हैं लोग और व्रत में जो है भगवान बलराम जी के पूजा करत हैं और पूजा करे के साथ साथ ही व्रत में जो है दिन भर औरत लोग जो हैं भोजन पानी नहीं करत हैं और वो दिन जो है जोता गोड़ा चीज़ भी नहीं खात हैं और जोता गोड़ा चीज़ नहीं खात हैं और इमा जो है महुआ के पत्ता लेके आवत हैं और उमा जो है चना और भैंस के दूध के दही चढ़ावत हैं और वही भगवान का भोग लगावत हैं। बहुत लोग जो है खिलौना उलौना लेके आवत हैं, खिलौना के पूजा करत हैं और बहुत लोग जो है नदी के दारे जाई के पूजा करत हैं। बहुत लोग घरे में जो है अंगना में या घर के पीछे जो है थोड़ा सा गड्ढा खोद के तलुआ उमा जो है परास पत्ता वगैरह और जो है कुसा वगैरह लगाई के जो है पूजा करत हैं। यही प्रकार से पूजा करत हैं भगवान के वंदना ई तरीके से मनावा जाता।
महाराज अभी आप कहा गवा कि भैंसी के दूध, तो खाली भैंसी के दूध यूज होते है, मतलब प्रयोग में लिया जाता है, गाय के भी तो लिया जा सकता है?
ये भैंस के दूध ई मारे ज़रूरी है कि जब भगवान शंकर के माता पार्वती के जो प्रथम पुत्र रहे कार्तिकेय महाराज, तो कार्तिकेय महाराज के पत्नी के नाम है धात्री देवी। तो धात्री देवी जो है उनके पुत्र जो है ना होए के कारण से भगवान शंकर से एक दिन प्रश्न किहिन कि जो है अब पुत्र उत्पत्ति कैसे होए प्रभु, और जब पुत्र की उनके पास में उत्पत्ति हो गई तो कहीं प्रभु वो जो है ज़्यादा परेशान इधर उधर भरमावा करता है। इके वजह से भगवान शंकर से गौरा माता जो है प्रश्न करीन कि इका कैसे अपने सही मार्ग में लावा जाए। तो शंकर भगवान वो बताइन अमा जो है हर छठी मैया के पूजन करे पड़त है। तो वो धात्री देवी एक जंगल में गई, तो जंगल में जहाँ पर गई तो वहाँ पर जो है कोई गाय वर्ग और कोई वर्ग नहीं रहा है, दो ठो भैंसी मिली तो भैंसी के दूध उनका मिला। ई वजह से भैंस के दूध उमा चढ़ावा जाता है। धात्री माता सबसे पहले वो भैंस के दूध चढ़ाइन, एक वजह से आज तक वही परंपरा जो है चली आवा है कि भैंसिन के दूध चढ़ाई के लोग पूजा करते हैं।
लड़का तो महतारी और बाप दोनों के होत है, तो खाली महतारी काहे रहत है व्रत, बापो तो रह सकत है।
महतारी व्रत ई मारे रहे पड़ता है कि महतारी के अंश ज़्यादा होत है और महतारी जो पूजा करें तो उनके ज़्यादा भगवान जो है सुनत हैं और पिता के जो है पूजा पाठ तो और और चीज़ में होते हैं, लेकिन ई कमर छठ जो है खाली जो है महतारी लोगन के लिए बना है।
अवधी भाषा में यहाँ ये छठी माता के पूजा के यहाँ का कहा था?
हल छठ ई मारे कहा था कि छठी मैया जो हैं ये एक देवी हुए और ई के वजह से इनका जो है लोग है हर छठ कहते हैं, कोई ललही माता कहते हैं। इका जो है जगह जगह पर अलग नाम से पूछा। ये वैसे इनके वास्तविक नाम जो है छठी मैया हो। अब हम लोग हर छठ कह दिए ना, भगवान बलराम का जब से जन्म भवा तब से इका लोग कमर छठ कहे लगे, काहे कि देव वर गवाई गवा थोड़ा, इसीलिए करम कमर छठ कहे लगे। और पहले ललही छठ लोग बहुत लोग कहते हैं, कोई लोग छठी माता कहते हैं।
हर छठ पूजा में यहाँ महाराज जो सामग्री वामग्री लगत है उमा कौन कौन सामग्री लगत है?
अब पूजन सामग्री में तो हमरे हिसाब से यही चीज़ लागत है, जोता गोड़ा चीज़ ज़्यादा नहीं चढ़त है उमा, और यही महुआ के पत्ता के दुनका उनका बनावत हैं, विशेषकर पूजा यही होए। और ज्योति बारत हैं और बहुत लोग धूप अच्छा चंदन अच्छा चढ़ाई के पूजा करत हैं। कोई विशेष सामग्री एमा नहीं लागत है, घरेलू सामान वगैरह जो है थोड़ा बहुत लागत है। एमा जो है बहुत लोग जल में उपजा हुआ चीज़ जो है जैसे तिल्ली के चाउर हुआ, और जो है बहुत लोग साग पकाए के भी खाते हैं, जो जोता गोड़ा चीज़ नहीं, जैसे नदी में बहती हुआ चीज़ होत है जो अपने आप जामी आवत है, वही चीज़ लोग ग्रहण करत हैं। जैसे कि अब साग जो है पनी पानी में जो आ होत हैं, जैसे एक केरमुआ के साग होत है, ऐसे अन्य तरीके के भी जो साग होत हैं वो जैसे नाम ना के मालूम हो, लेकिन जो नदी में जो उपजत हो, जो बिना बोए उपजत है, वो चीज़।
अभी थोड़ी देर पहले आप बतावा गवा रहा है भैंस के गोबर लागत है, तो भैंसी के गोबर काहे लागत है? गाय के भी तो लगाए से गोबर तो गोबर ही होए।
भैंसी के गोबर ई मारे लागत है कि बलराम भगवान जो जन्म लिहिन है तो एकदम बलवान के रूप में भय रहे और उनका बलवान ही लोग पसंद रहे। जैसे भैंसा आप देखे हो, भैंस देखे हो, बहुत बलवान रहते हैं, पहलवान तरीके से रहते हैं। इ पर यमराज महाराज भी ऊपर जो है वास करत हैं। ई कारण से इका जो है यम भैंसी जो है के गोबर जो है यमराज के प्रतीक होत है। इके वजह से भैंसी के गोबर लगावत हैं कि यमराज भी हमरे लौंडे बच्चन का जो है कोई दोष ना पहुंचाए पावे जब लोग भगवान के ऊपर से कृपा ना हो। इस कारण से यमा भैंसी के गोबर लगावा जाता है, भैंसी गोबर से पूजा किया जाता है।
महाराज अभी थोड़ी देर पहले आप कह रहा कुशा के पूजा होता है, तो कुश काहे लगावा जाता है? कुश के बदले वो घास भी लगाई सका जाता है।
कुश ई मारे लगावा जाता है, जैसे कुश का देखे हो हम लोग सोने के अंगूठी पहना जाता है और कोई भी पूजा करा जाता है तो कुश के जब पैंती कभू बाई चांस नहीं रहते तो स्वर्ण के अंगूठी लगावा जाता है, सोने के अंगूठी लगावा जाता है। ई कारण से जो है इमे जो है एका सोना के तरीके से मान्यता दिया गया है। देवता लोग एका स्वर्ण के समान मांगिन है, यही मारी में सबसे पहले बीचे में कुश लगावा जाता है। कुश ना हुआ तो लोग जो है घर में वैसे तालाब जो है बहुत लोग जो तालाब खोदत हैं घर में, थोड़ा गड्ढा खोदत हैं, वही का जो है देवता बनाए के। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि एक मट्टी के पुतला भी बनावत हैं, उनका बाल गोपाल के तरीके से उमा कथा में सुनावा भी जाता है। हमरे इधर तो नहीं होता लेकिन उधर इंडिया साइड में, बिहार साइड में वो चीज़ मनावा जाता है कि एक ठो मट्टी के बाल गोपाल का बनावत है। मट्टी के बाल गोपाल का बनावे के बाद में जैसे सब देवतन के पूजा करते हैं, शंकर भगवान, पार्वती माता, गौरा जी के पूजा करे के बाद में, कमर छठ महारानी के पूजा करे के बाद में वो पुतला का जो है वही तलौआ में डुबाई देते हैं। काहे कि एक चक्कर आकाशवाणी भवा रहा है ऊपर से। आकाशवाणी जब हुआ तो वहाँ से आकाशवाणी जब हुआ कि एक राजा रहे, राजा त्रिबद्ध नाम रहा उनके, तो जब आकाशवाणी हुआ, आकाशवाणी होने के बाद में जो है कि वहाँ जो है जितने तालाब रहे, नदी रहे, सब सुखाई गए रहे, तो वहाँ बहुत सब परेशान रहते हैं। एक आध जब मंत्री परिषद बैठा तो वहाँ आकाशवाणी हुआ कि तुम्हारे राज्य में जब तुम्हारा इकलौता जो लौंडा है उसका जब बलि दिया जी है आपके ना, तो जो है का जब नदी में डुबो दिया जी है, वहाँ उनका जो है गाड़ दिया जी है, तब ये जो है गांव में तुम्हारे राज्य में जल मगन हुई है, सब नदी में पानी हुई जी है, तालाब में पानी हुई जी है। ई कारण से जो है राजा सुनिन तो बहुत परेशान हो गए, अब क्या किया जाए। तो बाद में जो है राजा उनके एक एक लौंडा एक पतो रही, तो उनके साथ में दो ही लड़के रहे, दो ही लड़के रहे तो सोचिन लड़का डाल देवे तो एक ही लड़का है हमारा, कोई ना रह जी है। तो विचार करे के लिए वो जो है वही दिन कमर छठ के पूजवो पड़ा रहा है। तो अपने बहुरिया का बोलाइन कहीं तुम अपने नैहर चले जाओ, उनका नैहर भेज दीन। नैहर भेजे के बाद में जो है वो लौंडवा का ले गए पोता का अपने हुआ जो है नदीवा में उनका गाड़ दी। वही दिन पूजा भवा रहा है। तो पूजा के कारण से जो है मतलब पूजे के दिन रहा है तो अब महतारी उनके रहती, उनका जो है मैका न भेजती तो हियाँ उनका वो चीज़ गाड़े में हन हुआ उनका दफनावे में दिक्कत होत, ई कारण से उनका ले जाए के हुआ पहिन गाड़ दीन। तो जब गाड़ दीन तो ये जो है छठी मैया बहुत प्रसन्न हो गई उनके ऊपर। तो जब प्रसन्न हो गई तो वो जो है जलमगन कर दीन। उधर से अब उनके पतोह जब वापस आई तो यहाँ देखिन कि आ, सोचिन कि जो है ये नदी तालाब जो है चली जाई वहाँ दर्शन करते तब जावा जाए नगर कहीं। अब हुआ से जो है उनके बहुरिया जब उधर से आई तो जो नदी सूखा पड़ा रहता है वहाँ हाथ पांव धोइन और कहीं हे महारानी हमारा रक्षा करो, हमरे बच्चन के रक्षा करो। जैसे आंचलवा पसारिन वहाँ उनके पुनः वापस जो है लड़का आई गवा। छठी महारानी मतलब इतना प्रसन्न हो गई उनके ऊपर कि पुनः उनके लड़का का वापस कर दीन। अब वापस कर दीन नगर में लेके गए तो राजा कहिन कि इनका तो गाड़ क्या है, मने मन सोचे तो जा कर के जो है प्रार्थना करें भगवान से। और वही साल से जो है और ज़्यादा भी वो नगर में छठ महारानी की जो है छठी कमर छठ के पूजा होए लगा कही के ऐसा जो है बतावा गया है। और वही हमारे बहुत पुतला का लोग गाड़ देते हैं, इसके बाद में पुनः निकाल के भगवान के स्थान पर धर के पूजा करते हैं। बहुत जगह अपने इधर तो ऐसा नहीं है, लेकिन कोई कोई जगह पर ऐसा भी पूजा होता है।
लड़कन के लिए व्रत किया जाता है, लड़कन के लिए पूजा किया जाता है। ये हमारे पुरखानी में लगा रहा है तो पुरखा लोग सब करते रहें। तो पुरखा लोग जब जो हमको बताएँ वो भी हमको करना पड़ता है, हमारी बहू लोग का करना पड़ता है। उसके ये, ये पूजा साल भरे पे हर छठ के पूजा होता है।
छठ पूजा में यहाँ आप लोग का का विधि लगत है सामान वामान?
महुआ लागत है, महुआ लागी, तिन्निक चावल लागी, दही लागी, दूध लागी, फल लागी और पान लागी, सेनुर लागी, दिया जलाई जाए, सब कुछ होता है।
तो अभी लड़का का छठियाई न है वो काहे खातिर किया जाता है?
ये लड़कन के साथ भय पे छठियावा जाता है। अभी शादी भय छठियाई जाए, मूड़न भय छठियाई जाए, शादी भय पे दोनों प्राणी के साथे बैठा छठियाई जाए, लड़का दुल्हन को ना।
तो मतलब हर साले नए छठियावा जाता है?
नहीं, हर साल नहीं छठियावा जाता है। हर साल वैसे पूजा होत हम पत्ता महुआ के पत्ता धई के तिन्निक चाउर महुआ दही मिलाई के तीनों चढ़ावा जात हूँ।
अच्छा,
अब भैंस को गोबर लगता है, भैंस के दूध लागे, भैंस के सब चीज़ लागे, गैया के न लागे।
तो इमा का का खावा जाता है?
एमन करे मुआ साग खाए गया, चावल खाए गया, तिन्नी के दही सेना नमक, भैंस के दूध में जोता बोवा खेत का सामान एक नहीं खाया जाए ना, फल फूल एक नहीं खाया जाए, यह महुआ खा सकत हूँ ना।
महुआ काहे खाए सकत है?
महुआ खाए सकत हन, महुआ देखा तो पेड़ में वैसे लगता है तो महुआ खाए सकत हन। दूध में चुराई के खाए लें, दही में सान के खाए लें ना। और चावल है करेमुआ के साग, चावल दही और सेंधा नमक और देसी भैंस के गाय घी, गाय के घी ना
अच्छा, गाय गाय के घी जो है हमका ना यूज करे के।
नहीं, गाय के घी नहीं यूज होता है इसमें, गाय के घी नहीं यूज होता, खाली भैंस को।
तो ये कपड़ा काहे चढ़ावा गवा है?
कपड़ा चढ़ा था वो छठ के कपड़ा चढ़ाई, धोती चढ़ाई, पियरी चढ़ाओ और लड़का के पीला कपड़ा, जब आज छठियावा तो पीला कपड़ा, शादी भयो पे पीला धोती कपड़ा रहे, सब चीज़ रहा था।
मुंडन में भी पीला कपड़ा रही?
हाँ, मूड़न होई तब वो पीले कपड़ा पहिराए के छठियाई हैं।
शादी होए तो दोनों जने के पी, पीली साड़ी रहे दुल्हन के, पीला कपड़ा रहे लड़का को।
काहे तिन्नी पसारी के चाउर खावा जात है?
चीनी तिन्नी चाउर बिना जोता बोवा खेते में होता है। ये आप जामत है ऊसर में, ज़मीन में जामी और एक लेके झाड़ लें हैं, झाड़ के का छाँट कूट के बनाई के तब बेची हूँ।
एमा काव काव खावा जात है और काहे खावा जात है?
खाए ई देखा तो खावा जाता। ई देखा लड़का के व्रत है तो इसमें खाली है करेमुआ के साग और चावल तिन्नी के, दही, दूध, घी, सेंधा नमक, इतना चीज़ खावा जाता है। ये लड़का का व्रत है, इसमें और कौनो चीज़ नहीं खाई जाता।
तिन्नी पसारी के चाउर और दूध और घी खाली खावा जात है, एके सिवा काहे कुछ नहीं खावा जात है?
ना ही कि तिन्नी चावल जैसे घी चावल में नाई के चुरई लो, नहीं तो बाद में नाई के खाओ, आपन आपन पसंद खाने में ना, जौन चीज़ आपके पसंद है वही के साथे खाइए। मुल तिन्निक चावल छोड़ कुछ नहीं खावा जाए। तिन्निक चावल के आटा पीस लो, पूड़ी बना के खाई लो।
ई कौन चीज़ के पूजा किन गवा है आप?
ये कमर छठ है और एका छठी भी कहा जात है और हरछठ भी कहा जात है एका इकी पूजा हुआ है।
एके का नियम है?
एके जिके लड़का होत है ओके व्रत रहा जात है तो लड़के के उम्र बढ़े के लिए व्रत रहा जात है।
और ये पत्ता वत्ता कौन चीज़ के लागे है?
पत्ता महुआ के है, कुश है, यही सब रहत है।
और कौन कौन सामान लागत है इमा?
एमा महुआ लागत है, तिन्नी बसाई के चावल लागत, दही लागत है, शहद लागत है, यही लागत है सब सामान।
ये आप दोनकी कौन कौन चीज़ के बनाए रहो?
ये दनकी उनकी बना है वही जो जुन्ना यह रहत है पत्ता महुआ के, वही महुआ के पत्ता के दुनकी बनाए के वही में दही रख लो वही में चावल रख लो, बस वही बनावा जात है, पूजा जात है। और पूड़ी हमरे पूड़ी बनत है, चना रहत है देरी में वही रख के पूजा जात है।
अगर देरी नहीं मिले तो कैसे करियो?
देरी ना मिले तो मट्टी है तो मट्टी सान लो, मट्टी के देरी बनाई लो।
अपने हाथिन से बनाई लियो?
हाँ, अपने हाथे से बनाई लो, ऐसे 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 दिया ऐसे बनावा जात है, ऐसे बनाई लो।
तीन दिन पसारी के चाउर खाए कोनो नियम है?
हाँ, नियम है। ये जो हरका जोता ना होत है तिन्नी पसाई चावल तो वही बगैर हरका जोता खावा जाते, पानी के किनारे जामत है और कोई भी चीज़ घर में जमा हो वो खाई सकत हो।
और कोई सब मतलब हरका जोता कोई चीज़ नहीं खाया जात है, ना हरके जोते खेत में जावा जात है।
पूजा जो कीन गवा है इके पूरा विधि विधान बताई दिया जाए।
एके विधि विधान ये है, सवेरे उठा जात है तो महुआ के दतुन किया जात है और नहावा जात बार धोए के रहे तो दही के पानी से नहावा जात है, दही से बार धोए के नहावा जात है दही से ने। फिर बरते रहा जात है, तब पूड़ी बनत है, चना रात में भिगोई दिया जात है और धोई दी के रख दिया जात है। चावल धोआ जात है, चावल धो के रख दिया जात, निचुड़ जात है। तब जो है छः दिया जो है छः दिया रखा जात है, छः वो बनत है धुनकी, छः धुनकी बनाई के रे तो वहाँ दही और चावल और वो महुआ डारा जात है और दिया में यहाँ वो डारा जात है चना, चना डाल के पूड़ी रख के छः ठो रखा जात है। छः अपन हुई जात है, छः छठी माता के हुई जात है। तो एका मतलब छठी छठी भी कहात है, ओका पूजा जात है, छः टीका लागत है और महुआ आवत है, चावल आवत है, साहत रहत है और छः और वो रहत है महुआ के पत्ता, उमा कुश लगा होत है, कुश लगा होत है तो उमा छः गांठी लगावा जात है, छः गांठी लगावा जात है। तब छः गांठी जब लगावा जात है तो शाम का खोला जाता है, जो खाए पी लो छठी महारानी के जमावा जात है, खाए पी ले हो तब खोला जाई छठी के गांठी।
संझा के आप अभी कहो कि खाना खावा जाता है तो का खाइयो संझा के?
संझा के यहाँ ये तिन्नी पिसाई चावल और भात, मतलब इका भात बनाई लिया जाता और साग साग छौंक लिया जाता है घी में, बस वही मिर्चा जो घर में बोआ हो तो डारो, न डारो हो तो फरारी नमक से खावा जात है।
कौन चीज़ के साग खाइयो आप?
इका जो करमुआ के साग होत है, करमुआ के साग।
अच्छा, घरे में बोआ हुआ खावा जाता।
ना घर में ना घर में बोआ हो साग वहू खाई सकत हो और ये पानी में साग होत है करमुआ के तो वही खावा जात है।
और ये आप कागज़ में बनावा गवा है छठी माता के यहाँ, ये काहे बनाए हो?
पहले तो दीवार में बनत रहा है, अब कागज़ में ऐसे बना जाए, जगह नहीं है तो जगह नहीं है तो जगह अच्छी नहीं है तो वही कागज़ में बनाई के हम पूजे हैं यही से ने।
ये आप कपड़ा लगावा गवा है छठी माई के पेट में, यही काहे?
ये पेट में पीड़िया रहत है, मतलब गोबर भैंस के गोबर रहत है तो वही गोबर से सात छः पीड़िया बनत है, तब लगावा जात है कि ओका ओढ़ावा जात है, ओका ओढ़ाई के रे तब जौन है पूजा होत है। और टीका उका सब छः छः हर चीज़ छः रहत है तो वही टीका रहत है। और गाय के मतलब नाई दूध उध खावा जात है, भैंस के दूध खावा जात है, भैंस के दही रहत है, सब चीज़ भैंसे के पूजा होत है। इमा जो छठ मैया भैंस के सब चीज़ लागत है सामान, गाय दूध के दूध होत है भैंसे के, भैंस के दही सब चीज़ भैंस के लागत है, वही खावा जात, गाय के कुछ नहीं खावा जाई।
तुमरे भवन बड़ी भीड़ आंगन कैसे लीप रे माता तुमरे भवन बड़ी भीड़ आंगन से लीपो रे। बाकी सूरी के दुवरिया बड़ी भीड़ आंगन कैसे लीपो रे। माता तुमरे भवन बड़ी भीड़ आंगन कैसे लीप रे। पाटन देवी के दुवरिया बड़ी भीड़ आंगन कैसे लीपो रे। माता तुम भवन बड़ी भीड़ आंगन कैसे लीपो रे।
दर्शक बिन आप लोग देखा गवा कमर छठ व्रत कैसे मनावा जाता है, एके महत्व का है, एकी के खातिर रहा जाता है और कौन महिला लोग ये व्रत कर सकत है और कौन नहीं कर सकत है। साथ ही हम पंडित जी से भी बातचीत किए हैं। हमारा निर्धारित समय यहीं समाप्त होते है। हम प्रीति पटेल अपन टीम के साथ विदा लेते। राम राम, नमस्कार।